और मंदिर, और रात में कोई रुकता नहीं था यहाँ पे। और आज तेंदुए की आज बात सुनते हैं, यहाँ शेर जमाने से आता है।
का नाम है आपका? आप यहाँ पर मंदिर में भगवान के दर्शन करने आए थे? आपने बताया कलयुग चल रहा है, तो इसके आगे भी और कुछ आने वाला समय है?
नहीं, कलयुग का तो शैशवावस्था है, जैसा मैंने कहा प्रथम चरण है, तो बहुत चरण बाकी है। कलयुग तो चार हज़ार वर्ष हुए ही हैं।
वक्त अभी हम खड़े हुए हैं यहाँ पर जबलपुर पाट बाबा के मुख्य परिसर के द्वार पर, जो कि आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप अपने परिवार के साथ में आते हैं और अकेले भी यदि आते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो देखने को मिलेंगी। यहाँ पर काफ़ी अच्छे भव्य नज़ारे हैं, भगवान श्री राम, भगवान हनुमान जी की काफ़ी अच्छी मूर्तियाँ, प्राचीन मूर्तियाँ हैं। ऐसा बताया जाता है कि ये जगह जो है पहले पहाड़ों पर बसी हुई थी। पहाड़ों पर अब भी है, लेकिन पहाड़ों को थोड़ा सा यहाँ पर अभी काट करके यहाँ पर एक रास्ता सुगम तरीके से एक रास्ता बना दिया गया है। क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं, ये परिसर अभी देख रहे हैं यहाँ पर इस वक्त, ये सेना के जवानों के एरिए में आता है, क्षेत्र में आता है, सेना के क्षेत्र में आता है। इस कारण से भी यहाँ पर आपको काफ़ी सफाई देखने को मिलेगी। अभी हम आपको आगे वीडियो में चल करके दिखाएंगे भी, मंदिर के अंदर का परिसर दिखाएंगे, भगवान जी की जो मूर्तियां हैं, प्रतिमाएं हैं, जो कि ऐसा बताया जाता है कि यहाँ पर लगभग काफ़ी प्राचीन मूर्तियां हैं जो लगभग उन्नीसवीं शताब्दी के बाद से यहाँ पर बनाई गई थी। भाई साहब, आप यहाँ पर कब से आ रहे हैं मंदिर में?
मुझे तकरीबन, वैसे तो मैं रहने वाला जबलपुर का लोकल यहीं के हूँ और मुझे तकरीबन हो चुका है यहाँ बचपन ही से आ रहा हूँ कहा जाए तो।
जी जी। अच्छा, आप यहीं पे आसपास कहीं के रहते हैं?
जी हाँ, मैं खमरिया में रहता
तो आपका नाम क्या?
संदीप सिंह ठाकुर।
कुछ आप कहना चाहेंगे यहाँ पर जो, जो पाट बाबा की महिमा है इसके
और पाट बाबा महिमा के तो अपरम्पार है और हम तो पूरा परिवार इनके चरणों पे अर्पण, सब समस्त संसार पे इन पे आशीर्वाद बना हुआ है।
आप यहाँ पर कब से आ रहे हैं?
यहाँ हमारा यानी कि हम यहीं लोकलाइट हैं, हम तो हमारा आना होते रहता है।
अच्छा अच्छा।
पाट बाबा की दया से अभी हम जी सी फैक्ट्री में एज अ प्राइवेट जॉब कर रहे हैं फायर डिपार्टमेंट से। अभी शिवरात्रि पड़ी थी, महाशिवरात्रि, हमारी ड्यूटी यहीं लग रही है सुबह पौने आठ से लेकर शाम के पौने पाँच तक।
मतलब भगवान की बदौलत आपकी एक तरीके से
हाँ, उनके आशीर्वाद आगे भी रहेगा तो बहुत आगे अच्छा अच्छा देंगे वो।
और आप भी इस विषय में कुछ कहना चाहेंगे?
जी, हम तो यहाँ पर बीसों साल से हैं, यहाँ फैक्ट्री में, यहाँ इनके पापा हैं जहाँ, तो हम क्वार्टर में यहीं रहते थे। तो हम लोग काफ़ी सालों से यहाँ आए और इनकी बहुत मान्यता है और यहाँ से जो भी मांगा जाता है तो मिलता है, उनकी कृपा से सब चीज़।
आपने भी कुछ ऐसी चीज़ें मांगी जो कुछ मनोकामनाएं?
मेरे को ये बेटा मिला है, ये सबसे बड़ा मेरा अनमोल चीज़ यही है जो भगवान ने मुझे दिए हैं और ऐसा भगवान सबकी मुरादें पूरी करे, मैं चाहूँगी सब सबको उनका आशीर्वाद उन सब पे बना रहे।
बाबा के बारे में क्या कहा जाए, एक छोटी सी मड़िया हुआ करती थी जब हम बच्चे थे, अब तो अगस्त में रिटायर होके जा रहे हैं और यहाँ से आते रहे, कोई रास्ता नहीं हुआ करता था तो गिरते पड़ते आते थे।
जी।
और लिए तो हाँ बोले आप।
आज के समय में तो आज के समय में तो खैर यहाँ पर काफ़ी सही तरीके से बना दिया गया निर्माण करके। जी, पहले के समय में क्योंकि आप बता रहे हैं यहाँ पर आने जाने में समस्या
हाँ, पहले तो एक छोटी सी मड़िया थी और झुक कर जाया जाता था, जितने बुजुर्ग थे हमारे वो सब यानी झुक के आप जाएंगे जाता है। हाँ
अच्छा, तो मतलब यहाँ पर कोई ऐसे पशु आते हैं अभी भी की
अभी भी, अभी भी आपको रात में यहाँ मोर तो दिन में दिख जाएंगे और बाकी बारहसिंगा वगैरह नीचे साइड दिख जाएंगे।
वही सब हो रहा था आज।
आप जीसीएफ में भी हैं?
हाँ जी सी एफ में हम लोग सब लोग हैं।
आप वहाँ पर, अच्छा, आप वहाँ पर किस पद पे हैं?
हाँ।
क्या
हम लोग स्टोर हम स्टोर कीपर हैं।
तो आप क्या कैसा लग रहा है यहाँ का वातावरण क्या है?
अच्छा लगता है यहाँ पे।
तो यहाँ पर आप हर साल आते हैं या फिर रोज़ ऐसे ही?
कभी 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 जब टाइम मिलता है तो कभी भी जाते हैं यहाँ पे।
जी।
टाइम देख मतलब फ्री टाइम रहता कभी भी जाते थे।
अच्छा अच्छा, तो मतलब आप यहाँ समय के हिसाब से आते हैं कि
हाँ, फैमिली के साथ जाते हैं, अकेले भी जाते हैं जब कभी भी।
तो आप यहीं कहीं आप भी क्या कुछ?
हाँ, पास में आस पास में यहीं रहते हैं हम, क्वार्टर में, फैक्ट्री में, फैक्ट्री में हम।
अच्छा, तो आप फैक्ट्री में यहाँ पर काम करते हैं, मतलब आप सेना के साथ में ही उनके मंदिर में।
हम्म। हाँ।
मैं तो यहाँ पे लगभग पैंतीस साल से आ रहा हूँ, तीस से पैंतीस साल हो गए हैं। और पाट बाबा का दरबार ही एक ऐसा है कि जहाँ हर मनोकामना पूरी होती है।
जी, तो आपकी भी मनोकामनाएं पूरी होती हैं।
बिल्कुल मेरी भी पूरी मनोकामना हुई है यहाँ।
कुछ ऐसी बताना चाहेंगे आप?
मैं पाट बाबा के इसमें रह के यहाँ के स्थान में, उसके बाद मेरा खुद का मकान बहुत जल्दी हुआ है जो कि संभव नहीं था, वो इन्हीं की देन है, पाट बाबा के ही आशीर्वाद से हुआ है मेरा।
अच्छा अच्छा, हमारे साथ में यहाँ पर एक छोटी सी बच्ची भी है। बेटा आपका नाम क्या है?
ठीक है।
फैजिका।
वह अच्छा,
नलछली।
नर्सरी में हो, तो आपने यहाँ पर भंडारा खाया? कि आपको यहाँ पर आकर अच्छा लगा? मम्मी पापा के साथ में आप आए हो? ठीक है, तो देखा आपने यहाँ पर अ, केवल बड़े ही नहीं बल्कि बच्चे भी यहाँ पर भगवान श्री राम, भगवान हनुमान के भक्त हैं। अ, इस वक्त अभी दैनिक the look की टीम अ, उपस्थित है जबलपुर के पाट बाबा मंदिर में, जो कि यहाँ पर जबलपुर ही नहीं बल्कि बाहरी दूसरे ज़िलों में भी काफ़ी प्रसिद्ध है। और अभी इस वक्त हमारे साथ में यहाँ पर हैं यहाँ के पुजारी जी। भाई साहब आपका नाम क्या है?
पंडित दुर्गेश तिवारी।
अच्छा, आप यहाँ पर जो है, अ, मैं आपसे थोड़ा सा, आप इधर आ जाएंगे। आप यहाँ पर कब से अपनी जो है सेवा दे रहे हैं मंदिर में?
2007 से।
2007 से लेकर अभी आपको मतलब कितने साल यहाँ पर हो गए?
16 साल।
16 साल हो गए। तो यहाँ पर देखा जाता है कि जबलपुर में पाट बाबा एक बहुत बड़ा नाम है, भगवान का बहुत प्रसिद्ध मंदिर है यहाँ पर। इसकी कितनी ख्याति है जो जबलपुर में भी या फिर बाहर, आप क्या कहना चाहेंगे?
हनुमान जी महाराज के मंदिर 1903 शुक्ल पक्ष पंचमी हस्त नक्षत्र नाग पंचमी से स्थापित है और अंग्रेजों के समय से मंदिर चूँकि स्थापित है और पूरे मध्य भारत महाकौशल क्षेत्र में प्रसिद्ध है। अपनी ख्याति सिर्फ इसलिए नहीं है कि मंदिर स्वर्ण वादियों में है। हनुमान जी महाराज पाटबाबा जी लोगों के भक्तों की मनोकामना को पूर्ण करते हैं। इससे लोग यहाँ दूर दूर से, अन्य जिलों से, यहाँ तक कि दूसरे राज्यों से भी आते हैं। कुछ जजमान हमारे मुंबई से, दक्षिण भारत से भी यहाँ पे नियमित आते हैं।
अच्छा, ये यहाँ जो मंदिर है, मंदिर की स्थापना कब हुई थी और किस प्रकार से हुई थी?
मंदिर की देखिए, हनुमान जी महाराज की मूर्ति जो आप देख रहे हैं, यही मूर्ति 1903 हस्त नक्षत्र शुक्ल पंचमी नाग पंचमी में स्थापित है। और उसके पश्चात ये मंदिर ये उन्नीस सौ छियासी बना है, लेकिन स्थापित मूर्ति 1903 की है, जो अभी तक आप जो हनुमान जी महाराज को देख रहे हैं यही मूर्ति है, इसी रूप में है, कोई परिवर्तन नहीं आया है मूर्ति में। मूर्ति का ना आकार बढ़ा है ना कम हुआ है। जो आप देख रहे हैं वही हनुमान जी महाराज 1930 यहाँ पर स्थापित हैं।
तो पंडित जी, यहाँ पर ये मूर्ति प्रकट हुई थी या फिर?
ये मूर्ति हनुमान जी महाराज की स्वयं जमीन के नीचे से निकली हुई स्वयंभू मूर्ति है। होता ये था कि अंग्रेजों के द्वारा जो निर्माण कार्य होते थे बाउंड्री वॉल जीसीएफ का, वो दिन में निर्माण कार्य होने के रात में ध्वस्त हो जाता था। ये अनवरत कई समय तक लगातार चलता रहा।
तो उनके सैनिक दल में एक भारतीय भी था जिसको हनुमान जी महाराज पहाड़ जी ने स्वप्न दिया कि मेरा स्थान आपके निर्माण के क्षेत्र में आ रहा है, कृपया करके उस निर्माण क्षेत्र से मुझे निकालिए और पूजन अर्चन के लिए एक शुद्ध साफ स्थल पर रखिए जिसे आम जन पूजन कर सकें। जब खुदाई की गई तो पंद्रह फीट गहरे गड्ढे में लाल वस्त्र में लिपटे हनुमान जी की मूर्ति मिली और यहाँ पे उसको स्थापित किया गया अंग्रेजी शासन के द्वारा, ब्रिटिश मुगल।
अच्छा अच्छा, अभी तक ऐसा बताया जाता था कि मतलब ये मूर्ति जो है प्रकट हुई और जो अभी आपने हमें बताया कि अंग्रेजों के समय से वहाँ पर निर्माण कार्य चल रहा था यहाँ पर किसी प्रकार से।
तो स्वयंभू ही है, प्रकट ही है, स्थापित। जैसे आमतौर पर लोग क्या करते हैं, मूर्ति खरीदते हैं फिर शोभा यात्रा होती है, वैसा नहीं है, प्रकट मूर्ति ही कहा जाएगा। स्वयंभू मूर्ति प्रकट मूर्ति का मतलब एक ही होता है।
अच्छा, यहाँ पर मतलब अंग्रेज जो है बनाना चाह रहे थे कुछ, लेकिन वो ध्वस्त हुआ होता जा रहा था।
नीचे जो बाउंड्री वॉल देखा आपने जीसीएफ का, गन कैरेज फैक्ट्री बन हो रही थी लेकिन कंप्लीट नहीं हो पा रही थी। हनुमान जी का स्थान था, जब स्थान से निकाल के यहाँ स्थापित किया गया उसके बाद प्रोडक्शन पूरा हुआ, फैक्ट्री कंप्लीट हुई और उसके बाद से श्रावण के महीने में हर सेक्शन से आज भी झंडा आता है और महाप्रबंधक जो होते हैं वो पूजन करते हैं।
तो यहाँ पर हनुमान जयंती के दिन भी और जो नॉर्मल दिनों में आते हैं, ज़्यादा भीड़ आपको कब लगती है, मंगलवार को या फिर आम दिनों में भी यहाँ पर नॉर्मल भीड़ रहती है?
यहाँ पे पांच मेले हैं। पहला मेला रहता है नए साल में अंग्रेजी नववर्ष एक जनवरी को, दूसरा मेला होता है महाशिवरात्रि, अभी कुछ दिन पहले ही था। तीसरा मेला आएगा दुर्गाष्टमी को, उसके बाद हनुमान जन्मोत्सव, फिर श्रावण के नागपंचमी को। ये पांच मेले यहाँ पे रहते हैं जिसपे चालीस से पचास हज़ार जनता उस दिन आती है सुबह से रात तक।
अच्छा, आप यहाँ पर इतने सालों से अपनी सेवा दे रहे हैं, तो यहाँ पर यहाँ की कुछ महिमाओं के बारे में भी आपको पता होगा, उसके बारे में भी जी हमें बताइए।
यहाँ की महिमा ये है कि आपकी मनोकामना पूर्ण करने के लिए अगर मैं कहूँ कि जबलपुर में कोई स्थान है सच्चे मन से, तो आप हनुमान जी महाराज के वाक्य में नियमित माथा टेकिए तो जो चाहेंगे तो मिलेगा। ये तो मैं नोट कर रहा हूँ काफ़ी समय से।
जी। अच्छा, यहाँ पर आपके अलावा भी कोई है जो महाराज की देखरेख करता है और मंदिर का कार्यभार संभालता है?
कमेटी है पाटबाबा सेवा समिति उन्नीस सौ तिरानवे से, और मेरे पिताजी श्री नंद गोपाल तिवारी मुख्य पुजारी यहाँ पे उन्नीस सौ अठहत्तर से।
जी। मतलब कुल मिलाकर अगर देखें तो यहाँ पर कितने लोग हैं जो स्टाफ में होंगे जो देख रेख करते हैं?
अधिकारी वर्ग हैं और फैक्ट्री के समिति के कर्मचारी हैं, उनको मिला के बारह लोग हैं और हम लोग छः पुजारी हैं।
अच्छा, तो यहाँ पर हर साल जब भंडारा होता होगा या फिर मंगलवार को भी कुछ ऐसा कुछ आयोजन है जो जिस, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा हनुमान भक्त जो है आपस में जुड़ते हैं?
जैसे आप हैं, आपकी मनोकामना पूर्ण है, आपने भंडारा किया, फिर कोई दिन नहीं है, आपको जब उस सहूलत लगेगी तो आमतौर पर मंगल शनि का भंडारा होता ही है, जैसे आज भी भंडारा है हमारी फैक्ट्री की तरफ से ही है।
अच्छा अच्छा, तो ये मंदिर का कुछ टाइम भी है कि इस टाइम पे खुलता है और इस टाइम पे बंद रहता है?
सुबह छः से दिन के डेढ़ बजे तक और रात्रि शाम को चार से रात्रि नौ तक।
मतलब हफ्ते में सातों दिन तो खुला रहता है बस?
सातों दिन की टाइमिंग है ये, सातों दिन का टाइमिंग है। और लेकिन त्योहारों में बड़े आयोजन में रात्रि के ग्यारह बज जाते हैं।
अच्छा, तो यहाँ पर हनुमान जी को चोला भी चढ़ाया जाता होगा
मंगल शनिवार सुबह साढ़े पाँच
सुबह सुबह के वक्त जो है
पुजारी जी चोला चोला चढ़ाते हैं। यदा कदा हमारे अधिकारी वर्ग से कोई आता है तो चोला चढ़ाते हैं।
अभी तक। अच्छा, आप यहाँ पर इतनी सालों से सेवा दे रहे हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ कई लोग ऐसे आए होंगे जो बहुत दूर से आए होंगे और उनकी कुछ मनोकामनाएं भी रही होंगी। अगर आप वो आप हमें बताना चाहें कुछ उनकी पूरी हुई हुई मनोकामनाएं।
जैसे मैंने कहा शुरू में कि मेरे कुछ जजमान मुंबई से आते हैं, कुछ साउथ से, तो मुंबई के हमारे जजमान हैं, उनका एक प्रोजेक्ट नहीं पास हो पा रहा, तो बहुत समय से परेशान थे और कुछ ना कुछ अड़ंगा आ ही रहा था। हनुमान जी महाराज को उनको किसी मित्र ने भेजा कि पाठवा जाओ दर्शन करो, एक नारियल रखना और जो पंडित जी मिलेंगे आपको नारियल रखवा देंगे।
बड़े उम्मीद से, आस्था से आए थे, मुझसे बात की उन्होंने, नारा रखा और फिर मेरा नंबर लेके चले गए वो। और फिर मुझे साढ़े तीन महीने से फ़ोन किया कि महाराज जी मेरा काम हो गया, मुझे प्रोजेक्ट के तहत काम मिल गया। उसके बाद कुछ और जजमान है जो बेटे की शादी के लिए, बेटे की शादी के लिए, जॉब के लिए रेगुलर ऐसे लोग हैं जो संपर्क में हैं और उनके काम पूर्ण हुए हैं।
अच्छा, यहाँ पर आए दिन फिर अर्जियाँ भी लगती होंगी।
आए दिन अर्जी लगती है, अर्जी के लिए श्रीफल रखते हैं, हम लोग समय से हटा के स्टोर रूम में डाल देते हैं। नीचे सामने हनुमान जी का छोटा सा स्थान है, वहाँ पर लोग कलावा बांधते हैं।
तो किस प्रकार से आप अगर किसी व्यक्ति को यहाँ पर आकर अर्जी लगानी है भगवान के आगे तो वो क्या उसकी प्रोसेस रहती है, क्या प्रक्रिया रहती है?
अर्जी लगाने का एक छोटा सा कलावा लाइए, कलावा बांधिए, अपनी मनोकामना गोत्र नाम के साथ सुनाइए और फिर चरणों में रख दीजिए।
अच्छा, यहाँ पर और भी कोई ऐसे काम है जो अभी करने वाले हैं आप भविष्य में, जो है चल रहा है निर्माण कार्य मंदिर का?
अभी हमारा ऑफिस कार्यालय एक अच्छा बन रहा है, अच्छा कार्यालय बन रहा है। उसके बाद सामने एक यज्ञशाला बन चुकी है और पीछे तरफ कुछ महीने पहले स्टेज कमज़ोर होकर गिर गया तो उसको नया स्टेज बनने वाला है।
अच्छा, तो यहाँ पर और भी कुछ ऐसी चीज़ें जो आपने जैसे बताया यज्ञशाला है यहाँ पर, तो यहाँ पर दिन
ये यज्ञशाला आपको शहर में मुझे लगता है मैं प्रॉमिस कर सकता हूँ पूरे मध्य प्रदेश में नहीं होगी। सोलह पिलर की यज्ञशाला आप जाके चाहें तो देख सकते हैं, ऐसे यज्ञशाला कहीं नहीं है पूरे शहर में।
तो आप क्या हमें दिखाना चाहेंगे वहाँ अपने दर्शकों को लेकर के?
चलिए,
तो चलिए अभी हम चल रहे हैं यहाँ पर। पंडित जी ने हमें यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं और यहाँ पर यह भी बताया है कि यहाँ पर एक यज्ञशाला है जो कि वे दावा कर रहे हैं कि मध्य प्रदेश में ऐसी शायद ही कोई जो यज्ञशाला होगी जो ऐसी इस तरीके से भव्य तरीके से होगी। अभी हम आप तब तक आप जुड़े रहिए, हम दिखाएंगे आपको दैनिक the look news channel से। तो जैसा कि अभी हमने आपको बताया था आगे कि यहाँ पर एक ऐसी यज्ञशाला है जिस पर दावा किया जा रहा है, यहाँ के जो पुजारी हैं उन्होंने हमें बताया कि काफ़ी भव्य और अच्छे तरीके से। तो भाई साहब आप इसके बारे में कुछ बताना चाह रहे थे अभी?
ये यज्ञशाला 2015 में कमेटी द्वारा बनाई गई और काफ़ी जगह घूमने के बाद, शहर में बाहर जाने के बाद इसको इंजीनियरिंग के तहत बनाया गया है। आप देख सकते हैं नीचे कुंड है, लेकिन इस कुंड से कोई नुकसान नीचे के बेस में नहीं होने वाला। जब हमने नीचे ध्यान कक्ष छोटे सा पुस्तकालय बनाया पाटबाबा जी का, जिसमें धार्मिक ग्रंथ रखे हुए हैं और आप आके चाहे तो अध्ययन कर सकते हैं। कुछ नहीं है और इतनी व्यवस्थित तरीके से शाला बनी हुई है, मुझे कहने में कोताही नहीं है कि ये शाला हमारे जो पाट मंदिर में है, शहर में और किसी और मंदिर में नहीं होगी। हालांकि तुलना नहीं करनी चाहिए, सभी मंदिर एक जैसे ही हैं, सभी सनातन धर्म के लिए ही हैं।
अच्छा, आपने अभी हमें बताया कि यहाँ पर हम अपने कैमरामैन से यहाँ पर अनुरोध करेंगे कि आ, आप यहाँ पर एक बार अगर आकर के यहाँ पर यज्ञ को दिखाएं कि यहाँ पर यज्ञ जैसा कि बताया जा रहा है, आपने बताया कि यहाँ पर यहाँ जो ज्वाला जलती है, यहाँ पर अग्नि जलती है, इसका नीचे कोई इसके बेस पर किसी प्रकार से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर चरण पादुकाएं भी ये बनी हुई हैं यहाँ पर।
यह यज्ञ नारायण देव के लिए होती है, यज्ञ नारायण देव अग्निदेव के लिए होती है, उनके चरण हैं।
अच्छा अच्छा, और यहाँ पर आए दिन जो है यज्ञ भी कई सारे किए जाते हैं। भाई साहब यहाँ पर कितने एक बार में कितने यज्ञ जो एक ही किया जा सकता है या फिर विशाल रूप से किस किस तरीके से?
विशाल रूप से यज्ञ होते हैं। नवरात्रि में हनुमान जन्मोत्सव में पंचकुड्डी यज्ञ होते हैं, अनुष्ठान होते ही रहते हैं। आज एक सुबह पूजन हो चुका है, शाम को फिर एक हवन है। तो पूजन हवन इतनी भव्य यज्ञशाला तो होता ही रहता है, पूजन तो चलते ही रहता है।
अच्छा भैया, आप कुछ हमें बताना चाह रहे थे कि यहाँ पर आ, कैसे ये यज्ञ जो है, ये यज्ञ का निर्माण कार्य जो यहाँ पर मतलब ये जो भवन है अभी इस टाइम यहाँ पर, तो ये कैसे अन्य जगहों से अलग है, कुछ इसके बारे में कुछ ऐसी विशेषताएं इसकी?
अन्य जगहों से अलग होने का सबसे बड़ा प्रमाण तो यही है कि इसकी जो डिजाइनिंग है, जो इंजीनियरिंग डिजाइन की गई है, वो कहीं नहीं है। सोलह पिलर की यज्ञशाला आपको और जगह पे और शहरों में मिल सकती है, लेकिन नीचे के वो क्या होता है, दो प्लेयर में, दो लेयर में नहीं होती हैं, दो तल में नहीं होती हैं, एक ही तल होता है। ये दो तल में बनाई गई हैं, ऊपर भी है नीचे भी है। लेकिन नीचे पुस्तकालय में किसी प्रकार का कोई तकलीफ, किसी पर कोई समस्या नहीं होती। इंजीनियरिंग का ऐसा दिमाग लगा के यज्ञशाला को बनाया गया, पहली बात। दूसरा ये कि प्रातः स्मरणीय श्री रविपुरी मौनी जी महाराज का एक कथन मुझे याद आता है कि हनुमान जी महाराज पांडवा जी के जो दर्शन कर रहा है, सिर्फ दर्शन, इतनी शक्ति है, इतने सिद्ध मूर्ति है, ये स्वयंभू मूर्ति है, वो अपने पाप काट रहा है। सिर्फ दर्शन मात्र से ही आपके पाप कट रहे हैं और आपके पुण्य में जो है, आपके अच्छे कार्यों में वृद्धि हो रही है, तो तय है।
अच्छा, अभी आप हमको कुछ बता रहे थे इस बारे में कि यहाँ पर कुछ ऐसी खास चीज़ें हैं, जिस कुछ महिमाएं हैं जो आप हमें अभी बताना चाह रहे थे हम।
महिमा यह है कि अंतर्राष्ट्रीय संत शायद आप लोग भी परिचय होंगे, श्री श्री रावतपुरा जी सरकार, वो भी पाटबाबा जी महाराज जरूर आते हैं जब भी शहर में आते हैं, तो उनका भी यही समय कहना है कि इस दिव्य मूर्ति के जो दर्शन कर रहा है वो अपने पाप काट रहा है और अपने पुण्यों में वृद्धि तो कर ही रहा है, और जो पूजन अर्चन कर रहा है, चोला लगा दे रहा है या जो पूजन कर रहा है, उसके लिए निश्चित तौर पे वो आने वाले समय के लिए अपना अच्छा ही कर रहा है।
अच्छा, ये तो हो गई एक यज्ञशाला, एक आपको मैंने अभी दिखाया यहाँ पर जो है पाट बाबा जी का जो है मंदिर है। इसके अलावा भी यहाँ पर कुछ और भगवान भी जो है स्थापित हैं?
सन 2000 में श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन दुर्गा मंदिर की स्थापना भक्तों के काफ़ी अनुरोध पे और काफ़ी डिमांड पे कहा जाए कि बहुत भक्त चाहते हैं कि हनुमान जी महाराज हैं, बाजू में शिव मंदिर है, दुर्गा मंदिर भी स्थान होना चाहिए। तो भक्तों के जिससे प्रबंधन को भी ऐसा लगा कि दुर्गा जी का मंदिर होना चाहिए, तो भगवती का एक मंदिर स्थापित किया गया। उसके बाद 2004 में हमारे प्रबंधन कमेटी ने भगवान विष्णु जी की मूर्ति को स्थापित किया और द्वारपाल गणेश जी की मूर्ति को 2007 में स्थापित किया गया।
अच्छा, ये देखा जाता है कि जहाँ पर हनुमान जी हैं वहाँ स्वाभाविक है जहाँ श्री राम भगवान भी होंगे, या जहाँ श्री राम भगवान है वहाँ हनुमान जी भी होंगे। तो इस चीज़ को लेकर के यहाँ पर कुछ भगवान के लिए, भगवान श्री राम के लिए अलग से भी कोई दरबार है या फिर आ, साथ में ही हनुमान जी के आ, वो यहाँ पर स्थापित है?
नहीं, रामचंद्र जी का अलग से दरबार है, आपने शायद ध्यान नहीं दिया, हनुमान रामचंद्र जी का दरबार है। पहले से हनुमान जी का ही मंदिर था, बाद में उन्नीस सौ तिरानवे में एक सप्त दिवसीय यज्ञ हुआ यहाँ पे, जिसमें प्रथम आचरणी श्री जगतगुरु रामानंदाचार्य स्वामी श्री राम नरसिंहाचार्य जी महाराज के नेतृत्व में पाट बाबा सेवा समिति के द्वारा उस यज्ञ को संपन्न कराया गया। तब राम दरबार और कृष्ण दरबार की स्थापना की गई और तब से मंदिर वो दरबार वैसा ही है, बढ़िया भव्य तरीके से हनुमान जी महाराज के चरणों में सेवारत है सभी लोग।
अच्छा, ये चीज़ देखी जाती है कि जबलपुर में ज़्यादातर जो अपना आप एक तरीके से हैं कि मुख्यमंत्री है, राष्ट्रपति हैं, यहाँ पर जबलपुर दौरे के लिए आए हैं, तो क्या कभी ऐसे कोई नेता या बड़े नेता इस यहाँ मंदिर में आए हैं?
हमारे शहर के सांसद member of parliament Shri Rakesh Singh ji तो आते ही रहते हैं, परिवार के साथ आते हैं, उनके भाई भी आते हैं। शिवराज सिंह चौहान जी भी आ चुके हैं, पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह जी दो बार आ चुके हैं। आज ही राजसभा सांसद सुमित्रा वाल्मीकि जी आई थी। पिछले वर्ष हनुमान जन्मोत्सव में तनखा जी भी आए थे, विवेक तनखा राजसभा सांसद। तो वीआईपी आते रहते हैं, हनुमान जी महाराज तो सबको बुलाते हो तो सबके ही हैं। हनुमान जी महाराज वीआईपी के लिए भी और आम आदमी के लिए भी हैं।
तो मतलब इतने जो बड़े-बड़े नेता हैं, दिग्गज नेता, वीआईपी लोग यहाँ पर आते हैं, तो मंदिर को एक वो देखते भी होंगे कि मंदिर का स्वरूप इस प्रकार से कुछ उसमें और कुछ वो अपना योगदान देते हैं कि इस मंदिर को हम हाँ और अच्छे तरीके से भगवान श्री राम के चरण में जा करके और अच्छे तरीके से भव्य कुछ योगदान देंगे, ऐसा करके।
जैसा कि मैंने पहले कहा कि इसका पूरा मैनेजमेंट, पूरा प्रबंधन पाट बाबा सेवा समिति करती है और वो उन अधिकारियों से है जो आईएफएस अधिकारी दिल्ली से डेप्यूट होते हैं। तो वो अधिकारी अपने हिसाब से, अपने बुद्धि विवेक से जैसा हनुमान जी महाराज चलाते हैं वैसा इसको मेंटेन करते हैं और समय समय पर नए नए निर्माण कार्य होते हैं। जैसा मैंने कहा कि अभी हमारा ऑफिस बन रहा है, कार्यालय बन रहा है, तो उसके पश्चात हमें अपना स्टेज बनवाना, स्टेज पिछले वर्ष किसी कारणवश गिर गया, तो वो स्वयं हनुमान जी महाराज अपना काम अधिकारी वर्ग से करा लेते हैं। और दान देने के लिए या किसी को कोई मनाही नहीं है, एक नेता, वीआईपी, आम आदमी सभी लोग दान दे के मंदिर निर्माण कार्य में सहयोग कर सकते हैं।
अच्छा, ये चीज़ देखी जाती है कि जो अ, हमारे हिंदू भगवान हैं, देवी देवता हैं, वो उनका एक अलग जो रूप होता है, मतलब उनकी एक अलग पूजा के तरीके होते हैं, और हनुमान जी हैं जो उनकी एकदम आपको स्वच्छ और सही तरी सटीक तरीके से आपको पूजा करनी पड़ती है। तो इसके लिए अगर कोई व्यक्ति भगवान हनुमान जी की पूजा करता है तो आप उसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे कि किस प्रकार से आपको करनी चाहिए ताकि उसका विपरीत प्रभाव ना पड़े?
देखिए, पूजा का कोई विपरीत प्रभाव नहीं होता है। एक, एक तो मैं पहले क्लियर कर दूँ, एक भ्रांति है लोगों के मन में, एक भ्रम है कि हनुमान जी महाराज की गलत पूजा करो तो डर जाएं, डर डरा देंगे या हमें नुकसान करेंगे, ऐसा नहीं होता। हाँ, किसी पूजा का नियम यह है कि आप मानसिक और शारीरिक स्वच्छता रखिए, सबसे पहला तो यही नियम है। हनुमान जी महाराज कहते हैं, निर्मल जन्मन सो मोहि पावा, मोहि कपट छिद्र न भावा। जिसका मन निर्मल है, साफ है, स्वच्छ है, उसको हनुमान जी महाराज सहजता से उपलब्ध हो जाते हैं। बहुत तुलसीदास जी ने बहुत साधारण लाइन लिखी है hanuman chalisa में कि जो राम को प्रिय है तो तो मुझे अत्यंत प्रिय है, तो हनुमान जी महाराज रामचंद्र जी का आप सेवा करिए, प्रसन्न रहेंगे आप, कोई बात ही नहीं है।
मतलब राम नाम जपने से हनुमान जी भी खुद स्वयं वहाँ उस जगह पर उपस्थित हो जाते हैं।
कलयुग में तो राम जप का ही महत्व है। आगे जब भी कलयुग शैशवावस्था में हम लोग संकल्प में पढ़ते हैं कि कलयुग ही कली प्रथम चरण है, कभी कलयुग का तो पहला चरण है, अभी कलयुग का पहला चरण, तब आप आसपास जो है अपने वातावरण में देखते हो कि कैसी दूसरी चीज़ें दिखती होगी, आप लोग के सुनने में भी आते हो, आप लोग मीडिया में हैं। तो राम नाम जपने का ही आधार है कलयुग में। कलयुग केवल नाम आधार है। आप जिस देव का को मानते हो, जो भी आपका इष्ट हो आप उनको जपिए। इष्ट का मतलब ही होता है जब आपका अनिष्ट नहीं करेंगे, तो आप जपिए तो आपको तो कल्याण होना ही है।
अच्छा, आप
लोग तो चार लाख वर्ष बाकी है कलयुग के बाद। उसके बाद क्या है, हमारे धर्म ग्रंथों में चाहे शास्त्रकारों ने चाहे पंचांग में कुछ विशेष जानकारी नहीं है, तो कलयुग तक ही ठीक है। उसके बाद जाके प्रभु की इच्छा।
तो पंडित जी, एक जो युग होता है वो कितने वर्ष का होता है?
कल्प युग ही अलग अलग होते हैं। कलयुग की अवधि लंबी है, सतयुग था, द्वापर था, त्रेता था, कलयुग आया, सबका काल अलग अलग होता है।
तो अब जो देखा जाता है हर युग में एक भगवान ने अवतार लिया है धरती पर, तो इस बार जो कलयुग पर आने वाले समय में है, कुछ कोई ऐसे देवी देवता हैं जो अवतार लेंगे?
कलयुग के बेस, कलयुग का आधार हनुमान जी महाराज ही हैं, कलयुग के देवता ही हैं। बाकी सभी देवताओं ने में मानव रूप में अवतरित हुए और इस अपना कार्य करके जनमानस के लिए इस लोक को उन्होंने विदा किया। लेकिन हनुमान जी महाराज को प्रभु रामचंद्र जी ने कलयुग में मनुष्यों की भलाई के लिए और मानव जाति को सही धर्म तौर पे सनातनी रखने के लिए ही यहाँ पे रख छोड़ा है कि तुम धर्म की रक्षा करो और सनातनियों की रक्षा करो।
अच्छा, ये चीज़ देखी जाती है कि बागेश्वर धाम वाले जो बाबा हैं पंडित धीरेन्द्र शास्त्री, उन वो भी काफ़ी चर्चा के विषय में रहते हैं सनातन धर्म को लेकर के। तो इस बारे में आपका क्या कहना है? और उनका ये भी कहना है कि ये अभी जो कलयुग चल रहा है यहाँ पर, वो कुछ समय बाद भगवान राम का एक तरीके से ना, ऐसा मतलब घोर कलयुग आएगा कि जिसमें भगवान का नाम लोग नहीं लेंगे। इस बारे में आपका क्या कहना है?
मैंने शुरू अभी कहा जस्ट थोड़ा देर पहले आपसे, कलयुग नाम आधारा। आप कलयुग के किस, देखिए आपको नाम लेने से कौन रोक सकता है? नाम तो लीजिए, ये तो आपके बस में है, बड़ा काम रोक सकता है, नाम लेना तो आपके बस में है ना, आप नाम लीजिए।
मैं ये जानना चाह रहा हूँ आपसे कि जैसे कि एक बागेश्वर धाम को लेकर एक बड़ा समूह जो है भक्तों का वहाँ पर उतावला रहता है और भगवान की भक्ति में लीन रहता है, तो इस चीज़ को आप किस नज़रिए से देखते हैं?
बागेश्वर धाम जी महाराज हनुमान जी का स्थान है, बालाजी का स्थान है, स्थान सिद्ध स्थान है, वो भी अच्छी बात है। सनातन धर्म के लोग को अगर हमारे भाई मित्र धीरेन्द्र शास्त्री जगा रहे हैं या जागृत हैं ही हम लोग और उसको एक्टिव करना तो अच्छा है, इसमें किसी प्रकार का कोई संशय या कोई विवादित प्रश्न होना ही नहीं चाहिए, इससे कोई किसी को आपत्ति भी नहीं होनी चाहिए। अपने धर्म को प्रचार प्रसार का संविधान ने तो सबको हक दे रखा है। संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत आपको तो अपने धर्म की रक्षा के लिए, अपने धर्म के प्रचार प्रसार के लिए हक है ही है, लेकिन किसी दूसरे धर्म का अपमान नहीं करना है, ऐसा भी है।
तो इस चीज़ को लोग, जो दूसरे लोग हैं वो कुछ दूसरे नज़रिए से लेते हैं। वो कहते हैं कि आप आ, कुछ गलत इस प्रकार से काम कर रहे हैं, गलत जो है आप मार्ग की तरफ जा रहे हैं।
देखिए, सबका अपना नज़रिया हो सकता है, आप किसी के नज़रिए को नहीं बदल सकते। अपने नज़रिए में लोग अपनी जगह ठीक है, सही है, मैं जो कमेंट नहीं करना चाहता हूँ। आप हनुमान जी महाराज के पास आएँ, इस दिव्य स्थान को प्रणाम करें और इस लौकिक जगह का आनंद लीजिए।
तो आपने देखा कि हमने यहाँ पर जो पुजारी जी हैं उनसे बात करी, उन्होंने हमें कई सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया है कि मंदिर कितने सालों से भव्य तरीके से यहाँ पर अभी भी उपस्थित है और यहाँ पर जो हनुमान जी की प्रतिमा है वो यहाँ पर यहाँ से प्रकट हुई है। और पर मंदिर में कदम रखते ही साथ जब जैसे ही आप देखेंगे तो आपके शरीर से सारी जो नेगेटिव चीज़ें हैं, नेगेटिव ऊर्जा है, वो पॉजिटिव ऊर्जा में बदल जाएगी। नमस्कार, मैं निमेश मिश्रा और आप देख रहे हैं the look news channel.